पढ़ रहे हैं आज सुश्रुत जो निदान स्थान है उसका ग्यारहवां अध्याय, ग्रंथि अपची अर्बुद गल गंडा नाम, ग्यारहवां अध्याय का नाम है हमारे। तो इस अध्याय से ही हमें नाम से ही पता चल रहा है इसमें हमने ग्रंथि, अपची, अर्बुद और galgand के बारे में पढ़ना है। सबसे पहले इसमें वर्णन है ग्रंथि का। तो ग्रंथि के लिए क्या बोला है, वाताद्यो मांस असृगः च दुष्टा संदुष्यो मेदश्च कफानुविद्धम, यानी दूषित हुए वात आद्यो, वात आदि जो दोष है वो मांस, रक्त और कफ, इनको दूषित करके जो सेकंड लाइन में लिखा है ना, वृत्त उन्नत विग्रथितम तु शोफम को आपने हाईलाइट करना है। वृत्त उन्नत और विग्रथित, गांठदार जो होता है जिसमें ग्रंथि होती है, ऐसा जो शोफ है उसको ग्रंथि बोला गया है। तो आपको ये लाइन लिख के देंगे, वृत्त उन्नत विग्रथितम तु शोफम, तो ये ग्रंथि के लिए आई है। आप यहीं लिख लीजिए, सुश्रुत बोलते हैं ग्रंथि के पांच भेद, सुश्रुत बोलते हैं ग्रंथि के पांच भेद, चरक बोलते हैं छह, अष्टांग संग्रह और अष्टांग हृदय बोलते हैं नौ। आई रिपीट, जो सुश्रुत आचार्य हैं और साथ में भोज भी लिख लीजिए यहीं पे, सुश्रुत आचार्य और जो भोज हैं वो बोलते हैं ग्रंथि के पांच भेद, चरक आचार्य बोलते हैं छह भेद, अष्टांग संग्रह या अष्टांग हृदय यानी वाग्भट हैं जो वो बोलते हैं नौ। उन नौ के आप ब्रैकेट में लिख लीजिए पांच प्लस में चार, मतलब जो पांच सुश्रुत वाले हैं अभी हम आगे पढ़ेंगे कौन से होते हैं वो, प्लस में चार वो अलग से कौन से बोलते हैं, रक्तज, मांसज, अस्थि और व्रणज। रक्तज ग्रंथि होती है, मांसज, अस्थि और व्रण में जो ग्रंथि होती है वो बोलते हैं, वो चार एक्स्ट्रा। फिर नेक्स्ट हमारा जो है वो तीन सौ इक्यावन नंबर पेज पे चार नंबर जो श्लोक है वातिक ग्रंथि के लिए, तो इसमें सेकंड लाइन में आपने हाईलाइट करना है, कृष्णों के आगे लिखा है अमृदु बस्तिर ईव वातश्च को हाईलाइट करना है आपने। वातिक ग्रंथि में याद रखिए कि वो ग्रंथि कैसी होगी, कृष्ण वर्ण की होगी, अमृदु। अमृदु का मतलब कि जो है स्पर्श में ककर्ष होगी, मृदु नहीं होगी। बस्तिर ईव वातश्च, जैसे जो बस्ती होती है किसी भी मशक में या ब्लैडर टाइप का कुछ है, उसमें अगर आप हवा भर दो ऐसा प्रतीत होगा वातिक ग्रंथि में, और अगर वो फूट जाए तो उसमें से अच्छम, लास्ट वर्ड देखिए श्लोक का है, अबिलम स्त्रोतम अच्छम जो है यानी स्वच्छ श्राव निकलता है वातिक ग्रंथि से, ऐसा बोलते हैं। तो आपको मेन लक्षण क्या याद रखना है, अमृदु बस्तिर इव वातश्च, ये वातिक ग्रंथि के लिए बोला है।
फिर पैत्तिक ग्रंथि में हमने हाईलाइट कुछ नहीं करना, हिंदी की लास्ट लाइन में देखिए आप, वर्ण में ये लाल और पीली और फूटने पर अत्यंत उष्ण स्राव होता है, ऐसा बोला गया पित्त जो ग्रंथि है उसके लिए। कफज ग्रंथि का जो श्लोक है छह नंबर, उसमें फर्स्ट लाइन में देखिए शीतो अविवर्णो अल्प रुजो अति कंडु को आपने हाईलाइट किया, जिसमें अल्प रुजा होती है अति कंडु होता है। पाषाणवत सहनन उपन्नम, पाषाण जैसे पत्थर होता है ना, पत्थर के समान जिसका सहनन हो, यानी इतनी ज्यादा हार्ड हो, तो वो होती है हमारी कफज। और लिखा है चिराभी वृद्धिश्च, देर से वृद्धि होती है जिसकी, और कफ प्रकोपाद भिन्नम स्वेच्छ शुक्ल घनम चपोयम, यानी जब वो फूटेगी, जब वो उन उसका भिन्न हो जाएगी, तब उसमें से श्राव कैसा होगा, शुक्ल यानी श्वेत वर्ण का और घन गाढ़ा होगा। तो आपने जो कफज ग्रंथि है उसमें क्या हाईलाइट किया, अल्प रुजो अति कंडु, फिर पाषाणवत सहनन को आपने हाईलाइट किया है। फिर नेक्स्ट आता है हमारा मेदो ग्रंथि जो है सात नंबर श्लोक में, इसकी फर्स्ट लाइन में हाईलाइट करना है शरीर वृद्धि क्षय वृद्धि हानि, यानी अगर शरीर की वृद्धि होती है और क्षय होता है तो इसके साथ साथ इसकी भी वृद्धि और हानि, मतलब अगर शरीर की वृद्धि हो रही है, शरीर किसी का बढ़ रहा है, मतलब मोटापा बढ़ रहा है, तो ये मेदोज ग्रंथि बढ़ती चली जाएगी। जैसे जैसे शरीर का क्षय होगा वैसे वैसे ही इसकी जो है वो हानि होती जाएगी। फिर बोला है स्निग्धो महान अल्प रुजो अति कंडु, इसके लिए बोला है जिसमें महान है जो अल्प रुजा है और अति कंडु है। अल्प रुजो और अति कंडु तो हमारा जो है वो कफज ग्रंथि के लिए भी आता है। फिर मेदोज ग्रंथि में नीचे वाली लाइन में देखिए आप, जो सात नंबर श्लोक की सेकंड लाइन है, मेदकृत गच्छन्ति च अत्र भिन्ने पिन्याक सर्पी प्रतिमम तु मेदम, भिन्न होने पर कैसा, पिन्याक सर्पी के जैसा जो है वो श्राव आता है, यानी पिन्याक मतलब तिल की जो खली है वैसा, और सर्पी यानी घृत के समान श्राव आता है। आपने ये हाईलाइट किया। तो हमारी वातज, पित्तज, कफज और मेदोज ग्रंथि में आपने वातज में हाईलाइट किया था अमृदु बस्तिर ईव वातश्च को, फिर कफज में अल्प रुजो अति कंडु पाषाणवत सहनन को हाईलाइट किया। मेदोज ग्रंथि की फर्स्ट लाइन में आपने शरीर वृद्धि क्षय वृद्धि हानि महान अल्प रुजो अति कंडु और भिन्ने पिन्याक सर्पी प्रतिमम तु मेदम, ये हाईलाइट आपने करना है। एक बार आप लोग वेट कीजिए, शायद किसी स्टूडेंट को प्रॉब्लम हो रही है, एक बार देख लेते हैं। हैं जो हमारी सिरा ग्रंथि है उसके बारे में, तो सिरा ग्रंथि को हमने हाईलाइट नहीं करना, सिर्फ हिंदी में इसको पढ़ना है।
यानी जो सिराओं में जो ग्रंथि होती है वो हमारी सिराज ग्रंथि है। इसकी हिंदी की थर्ड लाइन में देखिए आप, इसको सिर्फ अंडरलाइन कीजिए कि यह ग्रंथि अगर पीड़ा युक्त हो और चल हो, जो सिराओं में जो ग्रंथि बन रही है अगर वो पीड़ा युक्त है, ठीक है, और चल है मतलब मूवेबल है, तो वो कृच्छ साध्य बोली गई है। अगर वो पीड़ा रहित हो जाए, अचल हो जाए, महान मर्म प्रदेश पर हो तो असाध्य बताई गई है। ठीक है, तो हमने जो ग्रंथियां हैं उनमें जो हाईलाइटेड पॉइंट है वो वातज के, कफ के और मेद के ही याद रखने हैं। और जो ग्रंथि की नॉर्मल डेफिनेशन है उसमें हमने वृत्त उन्नत विग्रथितम तु शोफम पढ़ा। अब आप यहीं पे क्वेश्चन लिख दीजिए, कौन सा ग्रंथि का भेद नहीं है। आप लिखिए कौन, निम्न में से कौन सा ग्रंथि का भेद नहीं है। इस तरीके से भी पूछा जा सकता है। तो ऑप्शन होंगे आपके पास वातज, पित्तज, कफज या सन्निपातज। तो सन्निपातज ग्रंथि का भेद नहीं होता, क्योंकि ग्रंथि के हमने भेद पढ़े हैं, वात है, पित्त है, कफ है, मेद है और सिराज ग्रंथि, ये पांच बोलते हैं आचार्य सुश्रुत। अष्टांग हृदय है जो यानी वाग्भट, उन्होंने नौ भेद माने, ये पांच, इसके साथ साथ रक्तज, मांस, अस्थिज और व्रणज ग्रंथि मानी है। फिर नेक्स्ट आता है हमारा अपची के बारे में, जहां पे अपची वर्णन करके लिखा हुआ है, आप वहीं पे लिख लीजिए कफ और मेद। इन्वॉल्व कौन हो रहा है, दोष कौन सी दुष्य है, तो कफ और मेद जो है वो अपची को उत्पन्न करने वाले होते हैं। इसमें देखिए आप जो हनु अस्थि है हमारी फर्स्ट लाइन में, हाईलाइट नहीं करना अभी, जो हम बोलेंगे वही हाईलाइट करना, जस्ट अंडरलाइन कीजिए कि जो हनु अस्थि है हमारी, कक्षा होती है, अक्षक है, बाहु संधि है, मन्या है, गलेशु उपचितम तु मेदम, यानी इन प्रदेश पर क्या होता है, इन प्रदेशों में उपचित हुआ जो मेद है वो ग्रंथि स्थिरम वृत्त आयतम वास निग्धम कफ अल्प रुजम करोति, कफ और मेद की वजह से इस इस तरीके की ग्रंथि होती है। तम ग्रंथि भिन्नस्तु आमलक अस्थि मात्र को हाईलाइट कर लीजिए, यानी वो कैसी होती है आकार में, क्या, क्या शेप क्या साइज है उसका वो बताया गया है। आमलक अस्थि मात्र मत्स्य अंड जाल प्रतिमश्च को हाईलाइट कर लीजिए आप, ये हाईलाइट कर लीजिए दोनों कैसी होती हैं। आंवले की जो अस्थि होती है आमलक अस्थि मात्र और मत्स्य अंड जाल प्रतिमश्च, ये हमारी होती है जो अपची है उसके बारे में बोला गया। फिर बोलते हैं कि ये क्या होती है, चय के प्रकर्ष के कारण इसको अपची बोला जाता है। लास्ट लाइन देखिए, जो बारह नंबर श्लोक है ना उसके लास्ट लाइन में मेद कफाभ्याम को हाईलाइट कर लीजिए। दोष क्या है इसमें, मेद और कफ इन्वॉल्व होते हैं, यानी दुष्य है चाहे दोष है दोनों ही। फिर आता है लास्ट वर्ड सुदुस्तरो वर्ष गणानुबंधी को हाईलाइट कर लीजिए। दुस्तर है मतलब दुख साध्य होती है, यानी कृच्छ साध्य है, और वर्ष गणानुबंधी कई वर्षों तक अनुबंध बना ही रहता है इसका।
आप यही लिख लीजिए जो वर्ष गणानुबंधी है ना, इससे एक एरो ले जाइए, अपची एंड दूषी विष, दोनों के लिए एक वर्ड आएगा वर्ष गणानुबंधी। तो ये अपची में भी आया है और जब हम दूषी विष के बारे में पढ़ेंगे वहां पे भी वर्ड आएगा, यानी कई वर्षों तक बना रहता है जो। तो अपची में आपने क्या याद रखना है कि जो आमलक अस्थि है उस जैसी होती है, मत्स्य अंडजाल प्रतिमश्च, मेद और कफ की वजह से सुदूस्तरो और वर्ष गणानुबंधी ये होती है। फिर हमारा आता है ये जो तेरह, चौदह और पंद्रह नंबर श्लोक है, इसमें अर्बुद के बारे में बताया गया है। तो आप यही लिख लीजिए अर्बुद के छह भेद होते हैं, छह भेद बताए आचार्य जो सुश्रुत है उन्होंने। अर्बुद की वो बोलते क्या है कि अर्बुद होता क्या है, गात्र प्रदेशे क्वचित एव दोषा समूर्छिता मांस अभिदुष्यम, यानी शरीर के किसी भी एक पार्ट में जो हमारे दोष हैं, वात आदि जो दोष हैं, वो क्या होते हैं, सम्मूर्छित होकर मांस को क्या कर देते हैं, दूषित कर देते हैं। और करेंगे क्या, वृत्त स्थिर मृदु रुजम मंद रुजम सॉरी महांत अनल्प मूलम चिर वृद्धि अपाकम, इतनी लाइन को आपने हाईलाइट कर लिया। यानी जो वहां पे स्वेलिंग होगी वो कैसी होगी, वृत्त होगी, स्थिर होगी, मंद रुजा जिसमें अल्प पीड़ा, महान, महान वाली होगी यानी बड़ा साइज बड़ा होगा, अन अल्प मूलम, अन अल्प मूलम मतलब अल्प मूल का मतलब होता है गहर, गहरा नहीं है ज्यादा, अनअल्प का मतलब यानी गंभीर जगह पे भी जा चुका है, यानी गंभीर धातुओं में फैल गया हो जो, चिर वृद्धि देर से बढ़ेगा, और अपाकम और कभी भी पाक जिसमें नहीं होगा, ऐसा उन्होंने बोला है, अर्बुद है जो उसको बोला है। फिर फोर्टीन नंबर जो श्लोक है उसमें बताया गया कि वात की वजह से होता है, पित्त कफ रक्तेन मासेन मेदसा, यानी पित्त वातज पित्तज कफज रक्त मांस और मेद ये होता है। हमने granthi के भेद पढ़े थे, वात पित्त कफ मेद और सिरा। इसमें क्या आ गए, मेद तो वही है लेकिन जो आ, हमारा सिरा था उसके स्थान पर ये रक्त और मांसज जो है वो मानते हैं अर्बुद के भेदों में, तो आपने याद रखना है। फिर इन अगली लाइन में क्या बोला, तज जायते तस्य च लक्षाणि ग्रंथे समानानि सदा भवन्ति, यानी जो वात पित्त वात पित्त कफ और मेद हैं इनके लक्षण तो होते हैं जो granthi के थे, मतलब जो granthi में हम पीछे लक्षण पढ़ के आए वातज पित्तज कफज और मेदज है जो, वो अर्बुद में भी होते हैं। अब रक्त और उसमें क्या होते हैं वो ये आगे बताएंगे, तो आप निकाल लीजिए पेज नंबर three five four. Three five four में जो हमारा रक्त अर्बुद के बारे में पहले बताया गया सोलह और सतारह नंबर श्लोक में बोला है दोषा प्रदुष्टो रुधिरम सिरास्तु, यानी जो दोष हैं वो प्रकोपित होकर रुधिर रक्त के साथ मिलेंगे और जो सिराएं हैं उनको पीड़ित करके संकोचे गतस्तु पाकम, आगे लिखा है पाक कर देंगे, यानी पका। अभी अब हमने बोला कि जो अर्बुद होता है वो अपाकम होता है, पाक होता ही नहीं है अर्बुद में। अब ये बोल रहे हैं कि रक्त अर्बुद में पाक होता है, तो आप यहाँ लिख सकते हैं रक्त अर्बुद में पाक हो सकता है।
ठीक है, फिर आता है हमारा थर्ड लाइन, देखिए जो पूरा श्लोक है चार लाइनों का, इसमें स्रवती अजरम रुधिरम प्रदुष्ट असाध्यम बोला गया है, हमारे रक्त अर्बुद को असाध्य बोला। फिर लास्ट लाइन में रक्त क्षयो उपद्रव पीड़ितत्वात्, यानी इसमें रक्त क्षय होता है तो उपद्रव से पीड़ित रहेगा मनुष्य, कौन से उपद्रवों से, पांडु भवेद, यानी पांडु वर्ण का हो जाएगा, ऐसा बोला गया। तो आप चाहो तो हिंदी में हाईलाइट कर लीजिए, और रक्त अर्बुद की जो हिंदी लिखी हुई है ना उसमें थर्ड लाइन में देखिए, यह रक्त अर्बुद असाध्य होता है, असाध्य को आप हाईलाइट कर लीजिए। और फिर इससे आगे वाली जो लाइन है कि इसमें पांडु हो जाता है व्यक्ति, एनीमिया की कंडीशन आ जाएगी क्योंकि ब्लीडिंग उसको होती है, ऐसा बोला गया। फिर मांस अर्बुद के बारे में क्या बोला गया, हिंदी में ही पढ़िए आप। मुष्टि प्रहार आदि से शरीर प्रदेश पर अगर आघात हो तो वहां का मांस दूषित हो जाएगा, वहां पे स्वल्प पीड़ाकारी स्पर्श में जो है वो चिकना होगा, जो स्वाभाविक वर्णयुक्त नहीं पकने वाला, पत्थर के समान कड़ा और अप्रचल यानी स्थिर शोफ हो जाएगा, ये मांसार्बुद था। और फोर्थ लाइन में देखिए पहले ही है यह असाध्य होता है को आपने हाईलाइट कर लिया, यानी जो मांस अर्बुद है उसको भी असाध्य बोला, रक्त अर्बुद को भी असाध्य और मांस अर्बुद को भी असाध्य। फिर आता है हमारा 21 नंबर श्लोक है जो, इसमें क्या बोला, यज जायते अन्यम खलु पूर्व जाते, यज जायते अन्यम खलु पूर्व जाते, यानी पहले जहां पे अर्बुद था उस पे ही अगर दूसरा अर्बुद हो गया उसी स्थान पे या उसके आसपास, तो उसको बोलते हैं गेयम तद अध्यर्बुदम अर्बुदम गेय, यानी जो अर्बुद को जानने वाले हैं, जो इसको जानते हैं कि अर्बुद की जिसको नॉलेज है, ऐसे जो वैद्य हैं वो इसको अध्यर्बुद बोलते हैं। एक जहां पे पहले था अर्बुद उसी स्थान पे या उसके आसपास ही दूसरा अर्बुद हो जाए तो अध्यर्बुद बोला जाता है। नेक्स्ट, यद द्वंद्व जातम युगपत क्रमात्, जब दो अर्बुद एक साथ उत्पन्न होते हैं उसको द्विर अर्बुद बोला जाता है। तो आप ये नाम से भी समझ जाएंगे, द्विर मतलब दो एक साथ होंगे, और अध्यर्बुद जो होता है हमारा एक पहले था उसकी जगह पे हो गया या दूसरे आसपास हो गए, उसको बोलते हैं। फिर हिंदी की लाइन में देखिए आप लास्ट, ये दोनों असाध्य होते हैं, तो आप चाहो तो पेज के टॉप पर लिख दीजिए असाध्य अर्बुद। असाध्य अर्बुद अगर आपसे कोई पूछता है तो वो हमारा रक्तज भी है, मासज भी होता है, अध्यर्बुद भी है और द्विरर्बुद, ये चारों ही असाध्य बोले गए हैं। फिर हमारा है 22 नंबर जो श्लोक है, देखिए उसकी हिंदी में देखिए आप कि अर्बुद में कफ की अधिकता होने पर और मेद की विशेषता होने पर, कफ भी अधिक है और मेद भी अधिक है, दोष स्थिर होते हैं, granthi रूप में होते हैं, स्वाभाविक तौर पर सभी अर्बुदों में पाक नहीं होता। ऐसा बोला जाता है कि स्वाभाविक रूप से कोई भी अर्बुद है जो उसमें पाक नहीं होता, बट अगर पूछा जाए तो रक्त में कभी-कभी पाक हो भी सकता है, ऐसा बताया गया था।
फिर नेक्स्ट है galgand के बारे में तेईस नंबर श्लोक में। तो यहाँ पे देखिए वात कफिश एव को आप हाईलाइट कर लीजिए या फिर यहीं लिख लीजिए, दोष जो होता है हमारा galgand में वो वात और कफ होता है, वात और कफ की वजह से होता है। गले प्रवृद्धो मन्य तु संतृष्ट तेव मेधः कुर्वन्ति गंड करमशय स्वलिंगे समन्वितम तु गलगंडम आहु, यानी जो हमारे वायु हैं और कफ हैं ये गले में बढ़ जाएंगे और जो मन्या है या मेद है वहां पे आश्रय करके अपने अपने लक्षणों से उत्पन्न करने वाले गंड को उत्पन्न करते हैं, जिसको आप galgand बोलते हैं। तो ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है, कौन सा galgand का भेद नहीं होता। ऑप्शन में होंगे वात, पित्त, कफ, मेद, इस तरीके से। तो पित्तज भेद नहीं है galgand का, आप या स्टार लगा के लिख लीजिए, पित्तज galgand नहीं होता। तो galgand के भेद तीन है, वात, पित्त, सॉरी वात, कफ और मेदोज बोला जाता है, वात, कफ और मेदोज। अब हमारा जो वातिक galgand है इसमें हम हाईलाइट कुछ नहीं करेंगे, लेकिन इसकी हिंदी जरूर पढ़ेंगे। ये हमें पहले पता है कि सुई चुभने के समान वेदना होगी, काली जो सिराएं हैं यानी कृष्ण सिराओं से युक्त होगा, कृष्ण वर्ण का होगा, अरुण वर्ण का, ये हम सब जानते हैं। आगे पढ़िए आप सेकंड लाइन में जो लिखा है, ये इंपॉर्टेंट फीचर है इसका कि कुछ काल के बाद जब बढ़ जाएगा तो ये चर्बी से युक्त हो जाने पर स्पर्श में अत्यंत चिकना और वेदना रहित हो जाता है। ठीक है, कुछ जो वातिक है देखिए उसमें क्या होगा, रुक्ष होगा, अरुण वर्ण का, ये आप पढ़ते हो। लेकिन कुछ काल बाद जब उसको क्रॉनिक स्टेज में जब वो चला गया वातिक galgand, वो कुछ टाइम बाद क्या हो जाता है, स्पर्श में चिकना हो जाएगा, स्निग्ध हो जाएगा और अरुजा हो जाएगा। ठीक है, और देर से वृद्धि और नहीं पकने वाला हो जाएगा। ये ऐसा बोलते हैं कि जो वातिक galgand है उसकी एज अ कॉम्प्लिकेशन या फिर क्रॉनिक स्टेज में ऐसा होता है। तो आपको मे बी ये लाइन लिख के दे दें कि आ, कालाद भवेद अति स्निग्ध तरो अरुजा, यानी कालाद देर से कुछ टाइम बाद अति स्निग्ध और अरुजा हो जाए, तो आप मे बी लक्षणों को पढ़ के ये लगाएं कि स्निग्ध है तो कफ हो सकता है, वेदना भी नहीं हो रही तो कफ, कफ नहीं है, कालाद कुछ टाइम बाद ऐसा होगा तो वातज के लिए बोला गया ऐसा। फिर देखिए इसमें जो फोर्थ लाइन है हिंदी में, इस प्रकार के galgand से पीड़ित मनुष्य जो मुख है उसमें विरसता होगी, यानी आस्य वैरस्यता, तालु और गल में शोष आदि लक्षण दिखाई देंगे। फिर आता है हमारा कफज galgand, तो इसमें भी हम हिंदी पढ़ेंगे इसकी। कफज galgand जो है वो स्थिर होगा, त्वचा के समान वर्ण का, अल्प पीड़ा, तेज खुजली यानी कंडू होगा उसमें, स्पर्श में शीतल, आकार में जो बड़ा देर से बढ़ने, देर से पकने वाला, पता है हमें। पकने के समय कुछ पीड़ा उसको होती है, तो मंद रुजा कब होती है, जब वो पकने वाला होता है। और मुख का स्वाद मीठा, तालु और गले प्रदेश पे लेप सा, प्रलेप जैसा लगता है। नेक्स्ट आ जाइए आप three five six page number पे, अट्ठाईस और उनतीस नंबर जो श्लोक है।
उसमें जो सेकंड लाइन है प्रलंबते अलाबुवत अल्प मूलों को हाईलाइट कर लीजिए। मेद, मेदोजन्य जो galgand है उसके लिए बोला गया प्रलंबते अलाबुवत, यानी गले में जो अलाबू होती है उसके समान लटका हुआ और अल्प मूल हो, जिसका जो मूल है वो पतला है, ऐसा होगा। देह अनुरूप क्षय वृद्धि युक्त, देह के अनुसार उसकी क्षय और वृद्धि होगी। अगर देह की वृद्धि हो रही है, कोई व्यक्ति मोटा हो रहा है, तो ये galgand भी बड़ा होता जाएगा उसका साइज। अगर उसकी बॉडी का साइज कम हो रहा है तो ये जो मेदोजन्य galgand है इसका भी जो है वो साइज छोटा होता जाएगा। फिर बोला है स्निग्ध अस्य तस्य भवेच जंतुर गले अनुशब्दम कुरुते च नित्यम को आपने हाईलाइट किया। तो मेदजन्य जो galgand है उसमें आपने हाईलाइट किया प्रलंबते अलाबुवत अल्पमूलो देह अनुरूप क्षय वृद्धि युक्त है और अनुशब्दम कुरुते तच्च नित्यम, यानी जो व्यक्ति है वो गले में अनुशब्द, अनुशब्द मतलब अच्छे से शब्द ना सुनाई दे, अस्पष्ट कुछ बोलता ही रहता है, ऐसा लगता है। तो आपने मेदोज granthi में भी ऐसा ही लक्षण पढ़ा था ना, शरीर वृद्धि क्षय वृद्धि हानि, शरीर की वृद्धि और हानि के साथ इसकी भी वृद्धि और हानि होती है, तो मेदोज granthi में पढ़ा था। अब यहाँ पे मेदोजन्य galgand में वर्ड क्या पढ़ा है, देह अनुरूप क्षय वृद्धि युक्त। नेक्स्ट आता है हमारा असाध्य जो galgand है उसके लक्षणों में आप देखिए, हिंदी में ही देख लीजिए, जो कष्ट से श्वास ले रहा है, दुर्बल सारे शरीर वाला, यानी सारा शरीर दुर्बल हो गया, एक वर्ष से ज्यादा पुराना हो गया। galgand के लिए बोला कि एक साल से अगर पुराना हो जाए तो वो असाध्य बोला है। पुराना अगर galgand है, अरोचक से पीड़ित है, क्षीण हुए और भिन्न स्वर वाले galgand रोगी को वर्जित, वैद्य वर्जित यानी त्याग दे, यानी असाध्य लक्षण ये बोले हैं। फिर इकतीस नंबर श्लोक में देखिए, निबद्धम क्ष्वैथु यस्य मूषकवत लंबते गले को आप हाईलाइट कर लीजिए। निबद्ध, निबद्ध का मतलब होता है कि ग्रोथ लिमिटेड है, मर्यादित है वो, और श्वेथु यस्य यानी जो शोथ होगा, गले में जो शोथ हो रहा है वो मर्यादित है, किसी एक मतलब इतना ही होगा, मतलब जो मर्यादा में है, बंधन में है, ऐसा बोला गया है इसको। और मूषकवत लंबते गले, जो मूषक होते हैं, वृषण के समान लटकने वाला जो शोथ है उसको galgand बोला गया है। तो एक बार आपसे इस तरीके से भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि मूषकवत लंबते गले यह किसके लिए कहा गया। ऑप्शन में हो सकता है वातज, कफज, मेदोज galgand और फिर डी ऑप्शन है सभी। तो सभी को आपने टिक लगाना है क्योंकि ये galgand का सामान्य लक्षण बोला है। मूषकवत लंबते गले जो है वो है सामान्य लक्षण और प्रलंबते अलाबुवत बहुत इंपॉर्टेंट है, कंफ्यूज हो जाते हैं इसमें। मूषकवत लंबते जो वृषण के समान हो वो तो सभी को बोला है, वातज भी हो सकता है, पित्तज भी, कफज, यानी सामान्य लक्षण है हमारा, सॉरी पित्तज नहीं है, कफज है। galgand है जो उसका सामान्य लक्षण बोला मूषकवत लंबते गले। जो मेदोजन्य है उसके लिए बोला प्रलंबते अलाबुवत, ठीक है, ये आपने याद रखना है। तो ये जो हमारा चैप्टर है इसमें हमने सबसे पहले ग्रंथि है जो उसके लक्षणों में वृत्त उन्नत विग्रथितम तु शोफम इंपॉर्टेंट पढ़ा था। ग्रंथि के भेदों में सन्निपातज नहीं होता। चरक और भोज, सॉरी सुश्रुत और भोज बोलते हैं पांच प्रकार ग्रंथि के, चरक ने छह बोले हैं, अष्टांग हृदय या वाग्भट नौ बोलते हैं। वातिक ग्रंथि में आपको याद रखना है अमृदु बस्तिर इव वातश्च, पित्तज में उष्ण श्राव होता है, कफज में अल्प रुजो अति कंडु पाषाणवत सहनन को आपने हाईलाइट किया था। मेदो ग्रंथि में शरीर वृद्धि क्षय वृद्धि हानि महान अल्प रुजो और अति कंडु और भिन्ने पिन्याक सर्पी, पिन्याक तिल की खली और सर्पी घृत के जैसा जिसमें से श्राव होगा वो मेदोज थी। फिर हमने जो है वो उसके बाद अपची में पढ़ा था कि जो हमारा आम्लक अस्थि मात्र और मत्स्य अंडजाल प्रतिमश्च मेद और कफ की वजह से और वर्ष गणानुबंधी जो होती है वो अपची होती है। फिर हमने अर्बुद के छह भेद पढ़े थे और उसकी जो अर्बुद है उसका नॉर्मल सामान्य लक्षण वृत्त स्थिर मंद रुज है, महंत अनल्प मूलम चिर वृद्धि और अपाकम पढ़ा था। कौन सा ऐसा है जिसमें पाक हो भी सकता है तो वो रक्त अर्बुद है। असाध्य अर्बुद हमारे चार हैं, रक्त, मांस, अध्य अर्बुद और द्विर अर्बुद। उसके बाद अगर एक पहले है पूर्व जात जहां पे है अर्बुद उसकी जगह दूसरा हो जाए तो हमारा अध्य अर्बुद में आता है। द्विर अर्बुद होता है द्वंद्व जातम युगपत, एक साथ जब दो अर्बुद हो तो द्विर अर्बुद बोला जाता है। galgand में जो हमारे दोष हैं वो वात और कफ हैं, दुष्य इसका होता है मेद। भेद कौन सा galgand का नहीं होता तो पित्तज भेद नहीं है। वातज जो galgand है अगर कुछ टाइम बाद ये कैसा हो जाता है, अति स्निग्ध और अरुज, स्निग्ध हो जाता है और रुजा नहीं रहती, वातिक की ये क्रॉनिक स्टेज में होता है ऐसा। फिर उसके बाद हमने मेदोजन्य जो है उसमें इंपॉर्टेंट लक्षण पढ़ा, प्रलंबते अलाबुवत और देह के अनुरूप क्षय वृद्धि इसकी होती है, अनुशब्दम कुरुते च नित्यम। फिर जो galgand है उसका सामान्य लक्षण मूषकवत लंबते गले, ऐसा हमने पढ़ा। तो ये हमारा जो है वो ग्यारह नंबर चैप्टर कंप्लीट होता है।